किस से कब और कितना बोलना है? अगर तुमने यह समझ लिया, तो तुम अपनी जिंदगी के सार्थक बन चुके हो. सहना चाहिए मौके पर कहना भी चाहिए, और शांती के साथ रहना भी चाहिए. जिसमें प्रेम हो वह हर रिष्टा एक बंधन है. वरना यूँ ही नहीं राधे के साथ. देव की नंदन है. जीवन में कभी मौका मिले तो किसी के लिए. सार्थी बनना स्वार्थी नहीं. सेहत के लिए योग और किसी की. जरूरत पर सहयोग दोनों से ही. जीवन बदलता है. कनहया जी हमारे पालनहार है. उनके नाम मात्र से ही होता दुखों का सहार है. हमारे भविश्य का आधार आज के यथार्थ. लिए गए निर्ने पर निर्भर करता है. इंसान की सोच ही उसकी सबसे बड़ी पहचान है. वरना दुनिया में एक नाम के अनेक इंसान है. धर्म से भराहरदय धर्म का परामर्ष देता है. प्रेन सदैव माफी मांगना पसंद करता है. और अहंकार सदैव माफी सुनना पसंद करता है. निर्बलता अवश्य इश्वर देता है परन्तु मर्यादा. मनुष्य का मन खुद निर्मान करता है. इंसान इसलिए दुखी नहीं है कि वह इश्वर को नहीं मानता. इंसान इसलिए दुखी है क्योंकि वह इश्वर की नहीं मानता. रिष्टों में अपेक्षा ही कमजोर बनाती है अपेक्षा तो स्वयम मस्तिष्क में जन्म लेती है संदेह की स्याही से संबंध के प्रिष्ट पर कभी शुब अनकित नहीं होता इसलिए अपने मन के विचार और संबंधों का आधार दोनों ही शुब रखें समय आने पर सब को मिलता है समय से पहले की चाही दुख का कारण बनती है मित्र शब्द को प्रथम उच्चारन करने वाला व्यक्ति मित्रता के लिए सबसे ज्यादा प्रतिबंध और समर्पित होना चाहिए वे मूर्ख हैं जो प्रेम को बकवास कहते हैं प्रेम इस संसार की मूल है इसी से संसार बना है दगा किसी का सगा नहीं होता जहां मतलब खत्म होता है वहां दगा की शुरुवात होती है इंसान को उसके कर्म नहीं कर्म के पीछे की इच्चाएं बांधे रखती है क्योंकि इच्चाओं के कारण की कर्म निर्मित होते हैं किसी जीव को कश्ट देकर तुम मुझे खुश कैसे देख सकते हूं रिष्टों में नियमित दूरिया रिष्टों को जोड़ती है और अनियमित दूरिया रिष्टों को तोड़ती है मनुष्य अपने विश्वास से निर्मित होता है जैसा वो विश्वास करता है वैसा वो बन जाता है उस इंसान का मन्जिल से भटक जाना तय है जिसकी संगत में नकारात्मक लोग रहते हैं अपने मन और आत्मा से कर्म करें और प्रेम करें तो जीवन आनन्दित हो जाएगा इंसान के बर्बाद होने के छेकारण, नींद, गुस्सा, डर, ठकान, आलस्य और काम तालने की आदत इस संसार में भार्गे से अधिक और समय से पहले ना किसी को मिला है और ना ही कभी मिलेगा मुश्किल घडी में अपने बचाने हर बला से मेरे घनश्यां आते हैं